हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग अपना light का चैप्टर कंटिन्यू करने जा रहे हैं। हम लोग पिछले दो वीडियो में क्या पढ़े? टाइप्स ऑफ reflection पढ़े, light के बारे में पढ़े, luminous object के बारे में पढ़े, ट्रांसलूसेंट, ओपेक, ट्रांसपेरेंट के बारे में पढ़े। और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं दोस्त spherical mirror के बारे में। spherical mirror हम लोग पिछले वीडियो में पढ़े थे कि हमारा दो तरह का होता है, कॉन्केव और कॉन्वेक्स। अब हम लोग सीखेंगे मिरर कैसे, उसमें, उस मिरर में ऑब्जेक्ट रखने पर इमेज कैसा बनता है। ऑब्जेक्ट कहाँ रखेंगे तो इमेज कहाँ बनेगा, इमेज कैसा बनेगा, रियल बनेगा कि हमारा वर्चुअल बनेगा, कैसा बनेगा, उसकी प्रॉपर्टी कैसी होगी, उसकी कैरेक्टरिस्टिक कैसी होगी, हम लोग अब उसके बारे में सीखने जा रहे हैं। उसको सीखने के पहले हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को जान लें मिरर के संबंधित, मिरर में कैसे कैसे वो काम करता है। चलिए अब हम एक चीज़ समझते हैं दोस्त कि मान लेते हैं कि हमारा ये कॉन्केव मिरर है, चूंकि हम लोग बाहर से पॉलिश कर दिए हैं दोस्त, तो इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस कहाँ हो गया है, अंदर की तरफ हो गया है। रिफ्लेक्टिंग सरफेस जब अंदर की हो जाता है, बाहर हम लोग पॉलिश कर देते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, अंदर से रिफ्लेक्ट करेगा। तो कुछ इंपॉर्टेंट बात हम लोग जान लेते हैं दोस्त। ये क्या होता है हमारा, ये क्या होता है, सिंपल पहले यहां समझ लें। जैसे ये एक मान लेते हैं क्या है, ये हमारा एक सर्कुलर या स्फेरिकल हॉलो ग्लास का टुकड़ा है। हम लोग क्या किए हैं, इसमें से एक इतना छोटा टुकड़ा काट के निकाल लिए हैं, ये हम लोग का यहां पर बना हुआ है। यहां तक क्लियर है। अब इसका ये सेंटर होता है दोस्त, और हम लोग जानते हैं सर्कल में कि सेंटर से, सेंटर से किसी भी इसके सरकमफ्रेंस पे कोई भी जो पॉइंट होता है, अगर इसके ऊपर हम लोग एक टेंजेंट ड्रॉ करें तो ये परपेंडिकुलर होता है। ये हम लोग मैथ्स में पढ़े दोस्त। फिर से दोहराते हैं, किसी सर्कल के सेंटर से इस सर्कल के रेडियस पर अगर हम इस सरकमफ्रेंस पे इस रेडियस को टच कराएं तो इस पॉइंट पे अगर हम लोग एक टेंजेंट ड्रॉ करते हैं तो ये पॉइंट पे ये जो रेडियस है परपेंडिकुलर होता है। तो ये रेडियस इस सरकमफ्रेंस पे हर पॉइंट पे परपेंडिकुलर होगा, क्योंकि हम हर पॉइंट पर अगर एक टेंजेंट ड्रॉ करें तो हर पॉइंट पे क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर होगा। यानी कि ये जो हमारा रेडियस वाला जो लाइन है, जो रेडियस दिख रहा है आपको, हमेशा इसके ऊपर एक परपेंडिकुलर बन जाएगा अगर हम यहाँ पर टेंजेंट ड्रॉ कर देते हैं तो। ये तो क्लियर है ना दोस्त। अब इसी चीज को हम लोग अब यहाँ यूज करेंगे। ये पूरा मैथमेटिक्स वाला चीज हम लोग यहाँ यूज करें दोस्त। मैथमेटिक्स जो है हमारा यहाँ हम लोग यूज करने वाले सर्कल वाला, ठीक है। अब देखिएगा, मान लेते हैं कि एम एम डैश, इसको एम मान लेते हैं इस पॉइंट को, और इस पॉइंट को अगर हम एम डैश मान लेते हैं तो ये क्या है हमारा, हमारा आर्क है। जैसे देखिए यहां से यहां तक मेरा आर्क था ना भाई, तो इस आर्क को जहां तक इस light को रिफ्लेक्ट कर सकता है उस पूरे सेक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, अपर्चर बोलते हैं दोस्त, ठीक है। एक चीज तो क्लियर हो गया कि इस सेक्शन को हम लोग अपर्चर बोलते हैं। इसके पूरे सेक्शन का जो मिड पॉइंट होता है ना दोस्त, सेंटर, इसको हम लोग पोल बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्त, इसको पोल बोलते हैं, पी से इंडिकेट करते हैं इसको। क्लियर है, यहां तक में तो कोई दिक्कत नहीं। अब आगे बढ़ते हैं, यहां देखिएगा, मान लेते हैं इस पॉइंट को पी बोलते हैं, तो ये जो लाइन है इस पी, और ये हमारा क्या है दोस्त, ये हमारा सेंटर ऑफ द सर्कल है, सर्कल का सेंटर है पी। तो उस तरह से इस आर्क का भी तो कोई एक सेंटर होगा ना, इस आर्क का एक कोई सेंटर होगा, तो मान लेते हैं कि ये हमारा सेंटर है, जैसे ये हमारा सेंटर है। तो इस पोल को सेंटर से मिलाने वाली रेखा ये, अब इसको थोड़ा सा लंबा कर दें ऐसे, तो ये जो हमारा क्या था, ओ था, ये क्या है हमको, इसको सेंटर बोलते हैं। क्लियर है, इसको क्या बोलते हैं, सेंटर बोलते हैं। तो अब आपको यहां समझना है, ये जो सेंटर है हमारा, इसको हम लोग ओ यहां नहीं बोलते हैं, जिसको क्या बोलेंगे, सेंटर ऑफ कार्वेचर बोलते हैं। क्लियर है। चलो इसको तो हम ओ के जगह सी लिख दें, चलो भैया सी लिख देते हैं। इसको क्या बोलते हैं, सेंटर ऑफ कार्वेचर बोलते हैं। सी और पी को मिलाने वाली जो रेखा है, ये जो रेखा आपके सामने जो दिख रही है, अरे फिल्म वाली रेखा नहीं यार, इस ये लाइन की बात हो रही है। ये जो सीपी जो लाइन है ना, इस लाइन को हम लोग प्रिंसिपल एक्सिस बोलते हैं दोस्त। समझ में आ रहा है? इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस, प्रिंसिपल एक्सिस बोलते हैं इसको। सी को सेंटर ऑफ कार्वेचर बोलते हैं, पी को पोल बोलते हैं, एम, एम डैश को अपर्चर बोलते हैं दोस्त। यहां तक क्लियर है? ठीक है। अब इसमें एक चीज और हम लोग समझ लेते हैं।
ये जो पोल है, ये जो पोल है हमारा, यहां से ये पूरे आर्क का ये सेंटर होता है। यहां तक क्लियर है? ये हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है। कोई भी लाइन अगर हम ऑब्जेक्ट को कहीं भी रखेंगे तो इस मिरर के सामने ही रखेंगे ना। अगर हमको अपना मुंह देखना है ऐनक में तो हम ऐनक के सामने ही अपने आप को प्लेस करेंगे। तो कोई भी ऑब्जेक्ट का जब हमको इमेज देखना होगा तो इमेज कहां रखेंगे, सॉरी ऑब्जेक्ट कहां रखेंगे? ऑब्जेक्ट हम इस मिरर के सामने ही ना रखेंगे, तो उसका हमको इमेज बनेगा जहां भी बने, एक्स वाई जेड जगह पे बने, रखेंगे तो इसके सामने में। तो एक इंपॉर्टेंट चीज क्या है, मान लेते हैं कि यहां पर एक ऑब्जेक्ट को रखा गया है। अभी हम प्लेसमेंट के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, एक मोटे तौर पे बात कर रहे हैं, यहां समझने की कोशिश कीजिएगा। एक ऑब्जेक्ट को यहां रखेंगे तो जब ऑब्जेक्ट को रखते हैं तो यहां से असंख्य बीम ऑफ light निकलती है, असंख्य, बहुत सारी निकलती हैं, लाखों करोड़ों अरबों की संख्या में light निकलती है। जैसे अगर मेरे पे अभी light पड़ रही है तो आप बोलेंगे सर कितना light आपके शरीर से रिफ्लेक्ट हो रहा है, तो भैया माथा से लेके हमारे पैर तक, मेरे इस बाजू से लेकर इस बाजू तक पूरे शरीर से light रिफ्लेक्ट कर रही है, असंख्य light रिफ्लेक्ट कर रही है। तो आपको एक चीज समझना है कि इस असंख्य light में क्या हम लोग सबको यहां ड्रॉ करेंगे क्या? जैसे एक ऑब्जेक्ट है यहां पे, यहां से light ऐसे जा रही है, ऐसे जा रही है, इस तरह से असंख्य light होगी, ऐसे जा रही है, ऐसे जा रही है, ऐसे जा रही है, मतलब चारों तरफ light जा रही है यहां से, एम आई राइट? तो क्या हम इस सब light को लें? सिंपल एक चीज बताइए, हमको इस सब light की क्या जरूरत है? मेरा मिरर इतना ही दूर में है तो हम ये जब light जो बाहर की ओर जा रही है इसके बारे में हम क्यों कंसीडर करें? हम उसी light को कंसीडर करेंगे जो हमारे मिरर पे आ रही है, बाकी को हमको कोई जरूरत नहीं है पढ़ने की, क्योंकि अभी मेरे लिए वो रिलेवेंसी नहीं है ना। इस light की मेरे लिए रिलेवेंसी बताइए, रेलिवेंट है क्या मेरे लिए? ये जा रहा है आसमान में जा रहा है, क्या करेंगे इसको जान के हम? हमको आसमान का रिफ्लेक्शन वो कहां समझ में आएगा? तो हमको बाकी light की जरूरत नहीं है। क्लियर है? तो यहां पर आप समझेंगे क्या, इस light की हमको कोई जरूरत नहीं है, तो हम बाकी को इरेज करते हैं। चलिए इसको अगर हम इरेज कर देते हैं तब आप बोलेंगे सर यहां पर तो बहुत सारा light है। हाँ है, यही तो समझना है, यही तो मेन क्रक्स है दोस्त। चलिए इसको हटा दिए। अब बोलेंगे सर यहां से भी तो असंख्य light जाती होगी। यस ट्रू, यहां से असंख्य light जा रही है। क्या हम सबका light का रिफ्लेक्शन लेते रहेंगे क्या? नहीं दोस्त, इतना light हम लोग नहीं लेते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग को बस दो light की जरूरत पड़ती है, दो रे की जरूरत पड़ती है बस। क्यों भैया? जहां पर वो इंटरसेक्ट करेगी वहीं पर ना हम उसका इमेज बनाएंगे।
इतना सारा का जरूरत क्या है? अगर इतना सारा हम light लें, मान लेते हैं, और इसको ऐसे रिफ्लेक्ट करते रहें ऐसे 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 करके, तो सोचिए क्या हौच पौच नहीं दिख रहा है आपको? कोई भी क्लैरिटी समझ में आ रही है आपको? कोई क्लियर बनेगा? नहीं, कोई भी क्लैरिटी नहीं है हमारे पिक्चर में, बिल्कुल क्लियर नहीं है ये। तो क्या है, ये गलत है। इस तरीके से हम लोग नहीं बनाते हैं। तो हम लोग बनाते हैं किस तरह से, अब वो सीखते हैं दोस्त। इसको भी हम लोग इरेज कर देते हैं। क्लियर है? अब चलिए यहां तक भी ये इरेज हो गया। तो अब मुद्दे की बात करते हैं दोस्त। ये सब तो हम लोग को समझना था तो हम लोग समझ लिए। तो हम लोग क्या करते हैं अपने कन्वीनियंस के लिए, अपनी सुविधा के लिए, कि ताकि हमारा जो हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं, जो हम लोग का इमेज बनेगा ये गंदा ना हो, फोटो भी गंदा ना हो, क्लैरिटी हो इसमें, इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, सिर्फ दो light लेते हैं। क्लियर है? ठीक है। अब दो light कौन-कौन लेंगे वो भी आपको बताते हैं। तो उसके बताने के पहले एक चीज़ आपको बता देते हैं। जब ये light यहां से पैरेलल जाएगी, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, अगर ये इस मिरर से टकराएगी, इस मिरर से, कॉन्केव मिरर से टकराएगी, तो टकरा कर ये एक पॉइंट होता है प्रिंसिपल एक्सिस पे, यहां से टकरा के ऐसे रिफ्लेक्ट होगी। क्लियर है? अगर मान लो यहां से कोई और भी light होगी, कोई और भी light है, जैसे मान लेते हैं कि अगर ये ऑब्जेक्ट हम यहां रखते और इतना बड़ा रखते, तो ये भी जाने के बाद इसी पॉइंट से रिफ्लेक्ट होती है। यानी कि जिस पॉइंट से रिफ्लेक्ट होती है इस पॉइंट को फोकस बोलते हैं दोस्त। क्या बोलते हैं? फोकस। और एक्सपेरिमेंट में ऐसा मेजर किया गया है कि ये जो फोकस होता है ये रेडियस का आधा होता है। रेडियस का आधा यानी कि बीचों बीच पॉइंट से सारी लाइटें रिफ्लेक्ट होकर गुजरती हैं। यानी जो भी light इस मिरर पे आके पड़ेंगी, जब यहां से रिफ्लेक्ट होंगी तो इसको एफ से होकर गुजरना जरूरी है। यहां तक क्लियर हो रहा है दोस्त? चलिए, तो ये आपको बताने के लिए हमको इतना बताना था, क्योंकि फोकस किसको बोलते हैं? फोकस उस पॉइंट को बोलते हैं जो प्रिंसिपल एक्सिस पे होगा, जहां पर कोई भी ऑब्जेक्ट से light अगर रिफ्लेक्ट होकर प्रिंसिपल एक्सिस पे स्ट्राइक करती है, स्ट्राइक करने के बाद जब वो रिफ्लेक्ट करती है तो वो फोकस से होकर ही गुजरती है। क्लियर है? चलो डन, यहां तक तो क्लियर हो गया दोस्त, ठीक है। चलो अब इसको बताएं, अगर इसको क्या बोलते हैं, सीपी को क्या बोलते हैं, सीपी को क्या बोलते हैं दोस्त? ये हमारा रेडियस था ना, इसको रेडियस ऑफ कर्वेचर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सीपी को रेडियस ऑफ कर्वेचर बोलते हैं, रेडियस ऑफ रेडियस ऑफ कर्वेचर बोलते हैं। और एफ को क्या बोलते हैं? फोकस बोलते हैं दोस्त। एफ को क्या बोलते हैं? फोकस बोलते हैं। और रेडियस को हम लोग यहाँ आर से इंडिकेट करते हैं, फोकस को हम लोग एफ से इंडिकेट करते हैं। तो क्या होता है, F is equal to R by two, या फिर आप R is equal to two F, आपको जो मर्जी सो आप लिख सकते हैं दोस्त। ठीक है, यहां तक क्लियर हो रहा है? चलिए अब इसको इरेज कर लेते हैं। आपको अब समझाते हैं कि दो light कौन-कौन सा लेते हैं अपना इमेज बनाने के लिए, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्त। कौन सा लेंगे दो light, ठीक है, इस चीज को समझाना था इसलिए हम आपको बता दिए दोस्त। अब हम लोग समझेंगे यहां पर कैसे बात करेंगे यहां पे। चलो ठन, अब एक चीज समझो, अगर कोई भी एक ऑब्जेक्ट लेते हैं, मान लो यही एक ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट से तो असंख्य लाइटें निकलती है ना चारों तरफ, इधर इधर इधर, अभी हम लोग जो ड्रॉ किए थे चारों तरफ लाइटें जा रही होती हैं। हम कोई दो लाइटें लेंगे जो कि इस मिरर के ऊपर स्ट्राइक करे। चलो ठीक है, एक light लेते हैं दोस्त जो कि मिरर को स्ट्राइक करे पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। ठीक है, चलो यहां से एक तो हम ले लिए भैया कि जो parallel to principal axis light जाए, यहां से स्ट्राइक करे और यहां से फोकस से होके गुजरे। ठीक है, एक light तो ऐसे लेते हैं। दूसरा light कौन सा लेते हैं दोस्त? एक light को हम लोग फोकस से गुजारते हैं, एक light को हम लोग सेंटर ऑफ कर्वेचर से गुजारते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, समझना था इसलिए आपको बता रहे हैं। जैसे अगर इसको, क्योंकि बहुत सारी लाइटें जाएंगी ना चारों तरफ से, तो हम वही light लेंगे जो हमारे सेंटर ऑफ कर्वेचर से होकर गुजरे। तब आप बोलेंगे सर ये टकरा के भी तो इधर आएगी, नहीं आएंगी। क्यों नहीं आएगी? सोचिए तो क्यों नहीं आएगी? अभी आपको थोड़ा देर पहले यहां कुछ हम बता रहे थे, अगर कोई भी लाइन, रे, रेखा, कुछ भी सेंटर ऑफ सेंटर से, इस सर्कल के सेंटर से अगर इसके सरकमफ्रेंस पे स्ट्राइक करेगी दोस्त, तो क्या होगा? इस पॉइंट पे परपेंडिकुलर होगा। और हम जानते हैं कोई भी light किसी भी मिरर पे अगर परपेंडिकुलर होगी तो वो उसी डायरेक्शन में लौट जाएगी जिस डायरेक्शन से आ रही है, अगर वो मिरर है तो। यानी कि light अगर ऐसे जाएगी जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से होकर गुजरेगी, तो ये लाइन क्या कहलाएगा? रेडियस ही कहलाएगा ना दोस्त। तो रेडियस पे जब भी आएगी तो इस पॉइंट पे क्या होगा? इस पॉइंट पे अगर हम एक टेंजेंट ड्रॉ कर दें तो इस पॉइंट पे क्या हो जाएगी? ये परपेंडिकुलर हो जाएगी। और परपेंडिकुलर होगी तो क्या होगी? light ऐसे जाएगी, ऐसे जाएगी और इसी पे लौट के चली जाएगी।
क्लियर हो रहा दोस्त? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट था। यानी कि हम लोग इमेज बनाते वक्त इस बात का ख्याल रखेंगे कि एक light लेंगे जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो और दूसरा लेंगे जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से होके गुजरे, और जिस पॉइंट पे ये दोनों रिफ्लेक्टेड रे एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगी उसी पॉइंट पे इमेज बनेगा। क्लियर हुआ? यानी कि इमेज कहां बनेगा? ऐसे। अभी हम आपको इमेज बनाने सिखा नहीं रहे दोस्त, पहले आपको बता रहे हैं कि हम लोग ऐसा क्यों करते हैं, उसके बाद हम लोग एक एक करके सारा इमेज सीखेंगे। खैर यहां पर आपको बता दिए, आप समझ लीजिए कि जब दो लाइटें आपस में एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगी आफ्टर रिफ्लेक्शन, तो जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगी उस पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं, वहीं पर वो इमेज बनेगी। अब चूंकि प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनी है तो उल्टा रहेगा, प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर बनता तो सीधा होता। अब जो उल्टा बना है तो ये क्या हो जाएगा दोस्त, उल्टा जब भी बनेगा तो क्या होगा, ये रियल इमेज होगा। कैसा होगा? रियल इमेज होगा। क्लियर हो रहा है? अगर ये उल्टा होता है तो रियल इमेज होता है। क्यों? रियल में आकर कट रही है ना, वर्चुअली तो कट नहीं रही है। ठीक है, चलो यहां तक क्लियर है। ठीक है, चलो अब आगे बताएं थोड़ा। चलो दोस्त अब थोड़ा आगे और सीखते हैं। अब इसमें हम लोग क्या सीखेंगे कि कॉन्केव मिरर को हम लोग कन्वर्जिंग मिरर भी बोलते हैं। अब कन्वर्ज करने का मतलब क्या होता है दोस्त? कन्वर्ज करने का मतलब क्या होता है? जाकर एक जगह मिल जाना। बहुत सारी चीजें जाकर जब एक जगह आकर मिल जाती है तो क्या बोलते हैं? कन्वर्ज करना। ऐसे सब लाइट जा रही है, जैसे सब लाइटें आ रही है ऐसे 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 ऐसे, सब लाइटें जा रही हैं। कहाँ जा रही हैं भैया? प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हैं और सारी लाइटें जाकर मिरर को स्ट्राइक कर रही हैं। स्ट्राइक करने के बाद सब क्या होगा? सब जाकर प्रिंस यहाँ फोकस से होकर सारी लाइटें गुजरेंगी। सारी लाइटें कहाँ से गुजरेंगी? फोकस से होकर गुजरेंगी। तो जब सारी लाइटें आफ्टर रिफ्लेक्शन फोकस से मिलती हैं, फोकस से होकर गुजरती हैं, तो इसको हम लोग क्या बोल देते हैं? कन्वर्जिंग मिरर। यानी कि कॉन्केव मिरर का दूसरा नाम कन्वर्जिंग मिरर भी है। ठीक है, चलो अब एक कॉन्वेक्स मिरर के बारे में आपको बता दें। कॉन्वेक्स मिरर कैसा होता है दोस्त? ये होता है।
अब जो ये फोटो था ना दोस्त, इसको ऐसे घुमा दिए, ठीक है। अब इसमें क्या हो जाता है, पॉलिश हम अंदर से कर दिए हैं, लेकिन ये भी तो किसी ऐसे सर्कल का ही टुकड़ा है ना, ये किसी सर्कल का ही टुकड़ा है ना दोस्त, ऐसे। अब नाम वगैरह सब वैसा ही होता है जैसे इसमें हम लोग किए, सब कुछ वैसा ही होता है। सेंटर हमारा ये होता है, लेकिन चूंकि हमारा रिफ्लेक्टिंग सरफेस जो है बाहर की तरफ है, चूंकि ये क्या है हमारा कॉन्वेक्स लेंस है, सॉरी लेंस बोल रहे हैं, मिरर है, कॉन्वेक्स है, ये हमारा कॉनकेव था। तो कॉन्वेक्स जो हमारा मिरर है इसमें रिफ्लेक्टिंग सरफेस बाहर की तरफ होगा, यानी ऑब्जेक्ट हम कहां रख सकते हैं, अंदर में तो रखेंगे नहीं ना दोस्त, पॉलिश इधर में पॉलिश कर देंगे तो ये ओपेक है, इस साइड्स के लिए ओपेक है, तो कुछ भी हमको पता ही नहीं चलेगा, ना दिखेगा ना कुछ। एक, एक दीवार के सामने हमको क्या दिखेगा, कुछ तो नहीं दिखेगा। दीवार के सामने खड़ा होगा क्या दिख रहा है हमको, कुछ नहीं। अगर यहाँ आईना होता तो मेरा चेहरा भी दिख सकता था, बट यहाँ क्या दिखेगा, कुछ नहीं। उसी तरह से तो कोई भी ऑब्जेक्ट हम सामने रखेंगे तो वैसे ही इसको हम लोग क्या बोलते हैं, अपर्चर बोलते हैं, एम एम डैश। इसका बीच वाले पॉइंट को हम लोग पोल बोलते हैं। तो ठीक इसी तरह से इस सेंटर को यहां से मिलाने वाली रेखा को क्या बोलेंगे, प्रिंसिपल एक्सिस बोल देंगे। तो ऑब्जेक्ट कहीं भी रखिए, यहां पर क्या कीजिए, कहीं भी रखिए, ठीक है। तो ये लाइटें भी बिल्कुल इसी की तरह होंगी, ऐसे जाएंगी और यहां से रिफ्लेक्ट होके इधर चली जाएंगी। अगर मान लेते हैं नीचे से रहेंगी तो ऐसे जाएंगी, इधर मुड़ जाएंगी, ऐसे जाएंगी और ऐसे मुड़ जाएंगी। तो इसको क्या बोलेंगे, डाइवर्ज होना। क्या बोलेंगे इसको, डाइवर्ज होना। इसलिए कॉन्वेक्स मिरर को डाइवर्जिंग मिरर भी बोलते हैं। तो अब एक सवाल उठता है कि सर यहां पर तो आके मिल गया, तो हम लोग को तो फोकस तो कभी दिखेगा ही नहीं। क्यों नहीं दिखेगा? ये लाइनें तो आपस में कभी मिलेंगे ही नहीं। बिल्कुल सही बात है, नहीं मिलेंगी। क्यों? ये भैया एक पूरब जा रहा है, एक पश्चिम जा रहा है, तो कभी मुलाकात तो होगी नहीं इस जन्म में। तो क्या होगा, हम लोग इसको अब अपने मन से बढ़ाएंगे। कैसे बढ़ाएंगे? इसको पीछे की तरफ लेके जाइए, इसको भी पीछे की तरफ लेके जाइए। तो देखिएगा क्या, ये एक पॉइंट पे प्रिंसिपल एक्सिस को सर्टेन पॉइंट पे काट रही होती है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पीछे की ओर मिलाने के बाद ऐसा हो रहा है, रियल में नहीं हो रहा है। हम लोग इसको इमेजिनरी लाइन बोलेंगे दोस्त, अपने मन से बढ़ा रहे हैं इसको, और जिस पॉइंट पे काटती है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, वर्चुअल फोकस। क्या बोलते हैं दोस्त? वर्चुअल फोकस बोलते हैं, क्योंकि ये तो रियल में है नहीं ना, इसको तो बढ़ाए हैं तब ना हमको मिला, नहीं तो नहीं मिलता हमको। इसको क्या बोल देंगे? वर्चुअल फोकस बोल देंगे दोस्त। क्लियर है? चलो ठीक है। तो यानी कि ये इसको बोल देंगे डाइवर्जिंग मिरर, इसको बोल देंगे कन्वर्जिंग मिरर, ठीक है। इसको, इसको बोलते हैं, ये रियल का फोकस है। क्यों? लाइनें आकर रियल में अपने आप मिल रही हैं, कोई मिला नहीं रहा है। यहां पर अपने से नहीं मिल रही हैं, लोग जबरदस्ती मिला रहा है। ये क्या हो जाएगा? वर्चुअल फोकस, ये हो जाएगा रियल फोकस। अब यहीं पर एक पॉइंट समझना था आपको, रियल इमेज और वर्चुअल इमेज में क्या अंतर है। हम आपको उस समय नहीं बताए थे, इसको बताने का इंतजार कर रहे थे। क्यों? रियल इमेज और वर्चुअल इमेज में सबसे बड़ा जो अंतर होता है दोस्त, सबसे बड़ा अंतर है जब लाइटें किसी ऑब्जेक्ट से निकलकर मिरर से टकराने के बाद रियल में किसी पॉइंट पर आकर इंटरसेक्ट करेंगी तो वहां पर रियल इमेज बनेगा। और जब वर्चुअली उसको मिलाया जाए, यानी कि जबरदस्ती मिलाया, जैसे कि यहां देखिए जबरदस्ती, ये तो इधर चली गई ना, कभी मिलेगी तो नहीं, लेकिन इसको जबरदस्ती पीछे की ओर ले जाएंगे तो जिस पॉइंट पे मिलेगी वहां पर उसका वर्चुअल इमेज बनेगा। ये सबसे बड़ा अंतर था। वर्चुअल इमेज हमेशा सीधा बनता है, रियल इमेज हमेशा उल्टा बनता है, याद रखिएगा। ये मेजर डिफरेंसेस है। क्या पहला बताए, रियल इमेज हमेशा सीधा बनेगा, इरेक्ट बनेगा, बड़ा या छोटा बन सकता है। वर्चुअल इमेज क्या बनेगा, ये भी बड़ा छोटा बन सकता है, लेकिन ये हमेशा सीधा बनेगा। रियल इमेज हमेशा उल्टा बनेगा। रियल इमेज हमेशा रिफ्लेक्टेड रे के रियल में कटने से बनता है, आपस में इंटरसेक्ट करने से बनता है, लेकिन वर्चुअल इमेज हमेशा जबरदस्ती बढ़ाए हुए लाइंस जब एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे जिस पॉइंट पे, उस पॉइंट पे वर्चुअल इमेज बनता है। इसलिए हम आपको उस दिन बताए थे कि Plane mirror में वर्चुअल इमेज बनता है, Plane mirror में वर्चुअल इमेज बनता है। कैसे बनता है हम आपको अभी बता देते हैं कैसे बनता है Plane mirror में, ठीक है। तो यहाँ तो समझ गए, बस यहाँ पर बना देते हैं, समझिएगा, सिर्फ समझना जरूरी है दोस्त, क्योंकि कैसे बन रहा है ये समझिए Plane mirror वाला। ये तो दो सब मिरर आपको बताते जा रहे हैं, Plane mirror भी यहीं पे आपको एक्सप्लेन कर देते हैं। जैसे मान लेते हैं एक Plane mirror है यहाँ पर, ये Plane mirror है, ठीक है दोस्त। हम जानते हैं इसका तो कोई, आ, आ, कोई फोकस होता नहीं है, सेंटर ऑफ कर्वेचर हो नहीं सकता क्योंकि आ, ये तो प्लेन होता है और इसका इनफाइनाइट होता है दोस्त। जो भी चीज़ खोजिएगा सब इनफाइनाइट होता है, क्योंकि सीधा तो आपको दिखेगा नहीं, light टकरा कर वापस लौट जाती है पूरी, सब परपेंडिकुलर है। कोई भी light इसके ऊपर ड्राइव कीजिएगा तो ये क्या हो जाएगी, परपेंडिकुलर होगी, जैसे जाएगी वैसे ही लौट के आ जाएगी। सीधा डालिएगा कोई भी light परपेंडिकुलर होगा तो सीधे ऐसे जाएगी और लौट के आ जाएगी, इसलिए इस पर ऐसा नहीं होता। तो अब कैसा होता है, अब इमेज कैसे बनता है, आपका मुंह कैसे दिखता है आईना में, अब आपको हम बताते हैं कैसे दिखता है। आप बचपन में बहुत सारा खेले होंगे खेल, कैसा कि सबके चेहरे पे आप रोशनी चमकाएं। हम लोग क्या करते थे जब छोटे थे ना, तो घड़ी उड़ी होता था, तो चाहे इंस्ट्रूमेंट बॉक्स होता था, तो हम लोग अगर जब क्लासरूम में light आती थी ना, तो हम लोग ऐसे करके चमकाते थे सामने वाले के चेहरे पे। कैसे होता था ये, सोच के देखिए कैसे होता था। बिल्कुल वही चीज अभी आपको बताने वाले हैं कैसे होता था ये। मान लेते हैं यहां पर एक बल्ब है, मान लेते हैं, देखिए मेरा बल्ब थोड़ा अलग टाइप का है, मान लीजिए कि मेरा बल्ब है और हम यहां से देख रहे हो, हम यहां से देख रहे हो, तो हमको बल्ब जनरली यहां पे दिखता है। आपको उस दिन बताया था ना कि जितना अंदर है उतना ही, जितना बाहर होता है उतना ही अंदर भी बनता है, इसका, इसका इमेज बनता है। तो हम यहाँ पर होते हैं तो हमको यहाँ पर बल्ब बना हुआ दिखता है, एक बल्ब हमको यहाँ पर बना हुआ दिखता है। तो कैसे बना हुआ दिख रहा है, सोच के देखिए। अब देखिए मेरी आंख है यहाँ पे, ठीक है, मान लेते हैं कि यहाँ पर कोई खड़ा है, यहां से देख रहा है, तो कैसे दिख रहा होगा इसको, इसको कैसे दिख रहा होगा इस बंदे को? तो ये क्या कर रहा है, यहां से जो light आएंगी, यहां से light ऐसे टकराएगी, ऐसे light क्या होगी, ऐसे टकराएगी इसके ऊपर, और टकराए क्या होगी, यहां से ऐसे वापस आएंगी इसकी आंख पे। तो आप बोलेगा सर light आई टकरा के इसकी आंख पे आ गई, बल्ब कहां दिखा सर? अब देखिए बल्ब कैसे दिख रहा है, आ गई रियल में तो कुछ नहीं हुआ ना, कहीं पर भी तो इंटरसेक्शन नहीं हुआ, रिफ्लेक्शन के बाद टकरा के तो आया नहीं ना, यहां से light ऐसे आई और यहां से टकरा गई, कहीं तो कुछ नहीं हुआ। लेकिन चूंकि Plane mirror है तो यहां से light को जब हम लोग पीछे की ओर बढ़ाए, यहां से जब पीछे की ओर बढ़ाए तो ये light जाकर यहां पर मिलती हुई प्रतीत हुई, एक्चुअली मीट मिली नहीं, ऐसा लगा कि जाकर यहां पर मिल रही है। अब समझ में आया? तो यहां पर कोई आदमी है, वो देखेगा अगर मिरर को, तो ये light क्या सीधी दिखेगी ना इसको, तो यहां का ऑब्जेक्ट उसको यहां पे दिखेगा। क्लियर है? आप चाहें तो यहां पर एक लाइन ड्रॉ करके देख लें, ये बिल्कुल law of reflection को फॉलो कर रही है, जिस एंगल से आई थी उसी एंगल से रिफ्लेक्ट कर रही है, जिस एंगल से आई थी उसी एंगल से रिफ्लेक्ट भी कर रही है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, सारा चीज तो सेम है, law of reflection को फॉलो कर ही रही है। ये नॉर्मल है, ये इंसिडेंट रहे, ये रिफ्लेक्टेड रहे, ये नॉर्मल है, सीधे में तो दिखेगी नहीं, जब इसको पीछे की ओर बढ़ाया गया तो इस पॉइंट पे आकर इंटरसेक्ट करती हुई दिखी, तो ये इमेज यहां पर बन गया।
तो Plane mirror में ऐसे इमेज बनता है दोस्त। अभी हम लोग क्या सीखेंगे अगले वीडियो में कि कॉन्केव मिरर में और कॉन्वेक्स मिरर में किस किस पोजीशन पे रखने पर इमेज कैसा कैसा बनता है, ये हम लोग अपने आने वाले नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे। ठीक है, उम्मीद करते हैं आपको सारा समझ में आया होगा, पूरा क्लियर हो गया होगा दोस्त। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।